Hello friends, welcome to our platform Shiksha with motivation. November महीने के Current Affairs part 2 में आपका स्वागत है। इससे पहले 25 Current Affairs हम पार्ट 1 में देख चुके हैं। आज हम क्वेश्चन नंबर 26 से शुरुआत करेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं। इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर 1 है, यह मनरेगा कार्यक्रम की तर्ज पर शहरी गरीबों और ज़रूरतमंदों को वर्ष में 100 दिन रोजगार प्रदान करता है। दूसरा, चिन्हित क्षेत्रों में शहरी स्थानीय निकायों की सीमा में रहने वाले 18 से 60 वर्ष की आयु वर्ग वाले इस इसमें रोजगार के लिए पात्र हैं। इसे आवास और शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू किया गया है। चौथा, योजना के तहत पात्रता के लिए आय सीमा की कोई बाध्यता नहीं है। अब इसका क्वेश्चन, इसका चार जवाब इसके हमें नीचे दे दिए गए हैं, ए, बी, सी और डी। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी कि 1, 2 और 4। तीसरा वाला ऑप्शन हमारा रॉन्ग है। फिर है क्वेश्चन नंबर 27, जीमैक्स नामक समुद्री अभ्यास किन दो देशों के मध्य आयोजित किया जाता है? Bharat Indonesia, Bharat Indonesia Australia, Bharat Japan या उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही जवाब है option C, Bharat Japan. JIMEX, इससे भी आप समझ सकते हैं, J for Japan, I for India. Question number 28 है, निम्नलिखित में से कौन सी एक योजना परियोजना सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के अंतर्गत नहीं आती? सेतु भारतम, भारतमाला, चारधाम या सागरमाला? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, सागरमाला परियोजना, क्योंकि सागरमाला परियोजना तटीय क्षेत्रों से संबंधित है, जिसका सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय से संबंध नहीं है। अगला प्रश्न 29, यूनेस्को के global network of learning cities के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसमें ऐसे शहरों को शामिल किया जाता है जो अपने समुदायों में आजीवन सीखने की कला को बढ़ावा देते हैं। दूसरा, केरल के वारंगल और त्रिशूर तथा तेलंगाना के नीलांबुर इस सूची के तहत मान्यता पाने वाले पहले भारतीय शहर बन गए हैं। इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक, यानी कि इसमें ऐसे शहरों को शामिल किया जाता है जो अपने समुदायों में आजीवन सीखने की कला को बढ़ावा देते हैं।
अगला प्रश्न है 29, आचार्य विनोबा भावे के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, वे भूदान आंदोलन के प्रणेता और संस्थापक थे। दूसरा, वर्ष 1940 में गांधी जी ने उन्हें ब्रिटिश राज के विरुद्ध जवाहरलाल नेहरू के बाद दूसरे व्यक्तिगत सत्याग्रही के रूप में चुना। तीसरा, उन्होंने महाराष्ट्र के पवनार में अनाथ बच्चों के लिए ब्रह्म विद्या मंदिर की स्थापना की। और चौथा, उन्होंने ईशावास्य वृत्ति और स्थित प्रज्ञ दर्शन नामक पुस्तकों की रचना की। अब इन चार options A B C D में से इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी कि वन एंड फोर। टू और थ्री गलत है क्योंकि विनोबा भावे जो थे वो फर्स्ट थे व्यक्तिगत सत्याग्रही और जवाहरलाल नेहरू सेकंड थे, ये हमें पता है। अब इस बेस पर जब हम वन को हटाते हैं तो, और हमें ये हमें पता है, सॉरी सॉरी वन और फोर सही है, जब हमें ये पता है कि टू यहाँ पर रॉन्ग है तो वन, वन सही है। अब वन के साथ टू तो आना ही नहीं है, ये भी नहीं आना है, तो ये दो ऑप्शन हमें चुनने रह गए हैं कि थ्री या फोर। अब इनकी पुस्तकों के बारे में हम देखें तो ये दो पुस्तकें इनकी काफ़ी फेमस हैं, ईशावास्य वृत्ति और स्थित प्रज्ञ दर्शन, इसलिए वन एंड फोर करेक्ट हैं, टू और थ्री रॉन्ग है। अगला है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री नाश्ता योजना की शुरुआत की है? मुख्यमंत्री नाश्ता योजना, इसके चार ऑप्शन हैं, राजस्थान, मध्य प्रदेश, तेलंगाना और तमिलनाडु। इसका सही जवाब है डी, तमिलनाडु। ये हमने पिछले जो करंट अफेयर्स सीरीज़, हमारी डेली करंट अफेयर्स सीरीज़ है, उसमें हमने ये प्रश्न किया है और इससे आपका रिविजन हो जाता है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, हाल ही में नामीबिया ने अफ्रीकी चीतों को भारत, नामीबिया से अफ्रीकी चीतों को भारत लाया गया। ये न्यूज़ बहुत ज़्यादा उस समय पॉपुलर थी कुछ टाइम पहले। चीते से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, चीते को लुप्तप्राय वन्यजीव और वनस्पति प्रजाति अंतर्राष्ट्रीय व्यापार अभिसमय साइट सी I T E S के परिशिष्ट एक के तहत संरक्षित किया गया है। दूसरा है, चीते को अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ आई you C N की लाल सूची में गंभीर रूप से <clears throat> लुप्त प्राय प्रजाति के रूप में, यानी कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड के रूप में अधिसूचित किया गया है। अब इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, सिर्फ एक।
इसका जवाब है ये वाला रॉन्ग है। ये हमें पता है कि सी I T E S की परिशिष्ट वन के तहत इसे नामित किया गया है, उसमें इसे रखा गया है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, टाइफून एक शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात है जो उत्तरी गोलार्ध में 180 डिग्री से 100 डिग्री पूर्वी देशांतर के बीच विकसित होता है। दूसरा, वर्ष 2022 में टाइफून नानमाडोल और हिनमिनोर दोनों ने जापान के तटीय इलाकों में दस्तक दी। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो, क्योंकि टाइफून जो है वो एक शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात नहीं है बल्कि एक उष्ण कटिबंधीय चक्रवात है, यानी कि ट्रॉपिकल साइक्लोन है, ट्रॉपिकल उष्ण कटिबंधीय। ठीक है, इसलिए फर्स्ट ऑप्शन हमारा गलत हो गया और जो सेकंड है ये हमारा ये राइट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखेंगे, पीएम प्रणाम योजना का संबंध निम्न में से किससे है? पहला, रासायनिक उर्वरकों के उपयोग को कम करने से, श्रमिकों का स्वास्थ्य बीमा कराने से, कृषि क्षेत्र में नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों के प्रयोग को बढ़ावा देने से, या फिर वृद्धावस्था के दौरान आर्थिक अनुदान प्रदान करने से। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का आंसर है ऑप्शन ए, रासायनिक उर्वरकों के उपयोग को कम करने से, पीएम प्रणाम। अगला है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, वर्तमान में शंघाई सहयोग संगठन के पूर्णकालिक सदस्यों में कौन से देश शामिल हैं? पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान या ईरान? इसका जवाब है option B, one three and four, यानी कि पाकिस्तान, तजाकिस्तान और किर्गिस्तान, ये एससीओ के पूर्णकालिक सदस्य हैं, अफगानिस्तान और ईरान नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखेंगे, भारत के तीन बल्क, तीन राज्यों में तीन बल्क ड्रग पार्कों की स्थापना की गई है, की जाएगी। निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य इससे संबंधित नहीं है? थर्टी सिक्स का आंसर है डी, उत्तर प्रदेश, यानी कि वे कौन से तीन राज्य हैं जहां तीन बल्क ड्रग पार्क स्थापित किए जाएंगे? आंध्र प्रदेश, गुजरात और हिमाचल प्रदेश। फिर है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, देश में राष्ट्रीय राजमार्गों की सर्वाधिक लंबाई महाराष्ट्र में है और सबसे अधिक राष्ट्रीय राजमार्ग भी महाराष्ट्र राज्य से होकर गुजरते हैं। दूसरा, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच फोर्टी सेवन है जो श्रीनगर से कन्याकुमारी तक जाता है। तीसरा, भारतीय सड़क कॉन्फ्रेंस देश में राजमार्ग अभियांत्रिकी की शीर्ष संस्था है, मतलब जो हाईवे इंजीनियरिंग है उसकी जो टॉप मोस्ट बॉडी है वो भारतीय सड़क कांग्रेस है। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, सिर्फ वन और थ्री, केवल एक और तीन सही है, ये रॉन्ग है सेकंड वाला। फिर है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, संयुक्त राष्ट्र महासभा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, महासभा में संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य देशों का प्रतिनिधित्व होता है, अतः यह संयुक्त राष्ट्र का एकमात्र सार्वभौमिक प्रतिनिधित्व वाला निकाय है। दूसरा, महासभा द्वारा अपने अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है जिसका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। तीसरा, महासभा में शांति और सुरक्षा, नए सदस्यों के प्रवेश और बजटीय मामलों जैसे महत्वपूर्ण प्रश्नों पर निर्णय लेने के लिए तीन चौथाई बहुमत की आवश्यकता होती है। चौथा, महासभा द्वारा सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर यूएन महासचिव की नियुक्ति की जाती है। इसमें सही जवाब है ऑप्शन ए। ये दो ऑप्शंस गलत हैं, ये सही नहीं है, दो और तीन पूछा है इसमें, ये दोनों गलत हैं, यानी कि फर्स्ट और फोर्थ ही सही है क्योंकि इसमें पूछा गया है कि सही नहीं है। अब है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, भारत के किस राज्य में हाल ही में एक हिमस्खलन निगरानी रडार की स्थापना की गई है? हिमस्खलन निगरानी रडार, इसका ऑप्शन है ऑप्शन बी सिक्किम। निम्नलिखित प्रश्नों पर, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, गुजरात के लोथल में भारतमाला परियोजना के तहत राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर का निर्माण किया जा रहा है। दूसरा, पुरातात्विक उत्खनन से लोथल में 5000 वर्ष से अधिक प्राचीन मानव निर्मित डॉकयार्ड प्राप्त हुआ है। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो, सिर्फ ये सही है, ये रॉन्ग है। प्रश्न 41, इकतालीस, हाल ही में समाचारों में रही मानसबल झील भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? पहला हिमाचल प्रदेश, दूसरा अंडमान निकोबार द्वीप समूह, तीसरा सिक्किम और डी है जम्मू कश्मीर। इसका सही जवाब है डी जम्मू कश्मीर। अगला प्रश्न है, किस राज्य विधानसभा ने महिला विधायकों के लिए महिला केंद्रित समस्याओं हेतु एक विशेष दिवस निर्धारण किया है? ये बहुत अच्छी पहल है, पर यह पहल किस राज्य की है? इसका जवाब है तेलंगाना। फिर है क्वेश्चन नंबर 43, एशिया प्रशांत प्रसारण विकास संस्थान ए आई बी डी ने के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक आयोग का एक विशिष्ट क्षेत्रीय अंतर सरकारी संगठन है, यूएनएस्केप।
दूसरा, भारत इसके पूर्णकालिक सदस्यों में से एक है। तीसरा, इसका सचिवालय नई दिल्ली में स्थित है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? इसका जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक और दो, ये दोनों सही हैं। अगला प्रश्न 44, इसमें हमें मैचिंग करना है। ऑरेंज क्रांति, ट्यूलिप क्रांति, जैस्मिन क्रांति और इनसे संबंधित देश हैं किर्गिस्तान, यूक्रेन और ट्यूनीशिया। इसका सही जवाब है, कौन-कौन से युग्म सुमेलित हैं वो हमें देखना है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है, केवल तीन सही है। जैस्मिन क्रांति ट्यूनीशिया से संबंधित है। उसके बाद अगला प्रश्न है 45, सतत समुद्री पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए वैश्विक digital platform green fins hub की शुरुआत किसके द्वारा की गई है? इसका जवाब है option A, U N E P, United Nation Environment Programme के द्वारा की गई है। प्रश्न 46, स्पर्श पहल के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह रक्षा पेंशन की मंजूरी और वितरण के स्वचालन के लिए एक एकीकृत प्रणाली है। दूसरा, यह गृह मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक पहल है। कौन से कथन सही है? इसमें सिर्फ पहला सही है, यानी कि ये। अगला प्रश्न 47, किसी कंपनी द्वारा <clears throat> महारत्न का दर्जा प्राप्त करने के लिए अनिवार्य मानदंडों पर विचार कीजिए। पहला, कंपनी पहले से मिनी रत्न श्रेणी में शामिल हो। दूसरा, कंपनी की महत्वपूर्ण वैश्विक उपस्थिति अथवा अंतर्राष्ट्रीय संचालन होना चाहिए। तीसरा, पिछले तीन वर्षों के दौरान कंपनी का औसत वार्षिक शुद्ध लाभ पंद्रह हजार करोड़ रुपए से अधिक होना चाहिए। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, केवल दो। ठीक है, फिर है क्वेश्चन नंबर 48, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय संयुक्त राष्ट्र का प्रमुख न्यायिक अंग है जो हेग नीदरलैंड में स्थित है। दूसरा, संयुक्त राष्ट्र के छह प्रमुख अंगों में से पांच के मुख्यालय न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित हैं। तीसरा, संयुक्त राष्ट्र की पांच आधिकारिक भाषाएं हैं जिसमें हिंदी भाषा शामिल नहीं है। इसमें सही जवाब है ऑप्शन ए, एक और दो, ये दोनों हमारे ठीक हैं। क्वेश्चन नंबर 49 है, सूची एक को दो से सुमेलित कीजिए और सही कूट चुनिए। पुस्तक और उसके लेखक का नाम दिया है, Hindutva and violence, Ambedkar and Modi, the song of the sail, India's composite heritage. और सामने चार लेखक लिखे हैं, रामनाथ कोविंद, सिद्धार्थ मुखर्जी, विनायक चतुर्वेदी, नचिकेत चंचानी।
इसका सही जवाब है डी, यानी कि three, one, two and four. Hindutva and violence, Vinayak Chaturvedi, उसके बाद Ambedkar and Modi, Ramnath Kovind, the song of the sail, Siddharth Mukherjee और India's composite heritage, Nachiket Chanchani. Option ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है हमारा। मंथन सम्मेलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इस तीन दिवसीय सम्मेलन का आयोजन कौशल विकास एवं उद्यमशीलता मंत्रालय द्वारा बेंगलुरु में किया गया है। दूसरा, इसका उद्देश्य व्यावसायिक पाठ्यक्रमों में प्रवेश में से पूर्व विद्यार्थियों के केवल कौशल प्रशिक्षण को परीक्षण को आधार बनाने पर विचार करना है। उपरोक्त में से सही कथन कौन सा है? इसका जवाब है ऑप्शन डी, न तो एक न ही दो, दोनों ही ऑप्शन रॉन्ग है। तो हमारे फिफ्टी क्वेश्चंस यहाँ ख़त्म होते हैं। Thank you for watching. Please like, share and subscribe our channel.